जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज एक नई सूचना लेकर के आया हूं आप सभी makar rashi वालों के लिए। मंगल देव का गोचर होने जा रहा है 27 तारीख को, जो कि आप makar rashi वालों के लिए रिजल्ट की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। चूँकि मंगल एक प्रभावशाली ग्रह हैं, शक्तिशाली ग्रह हैं, भूमि बहन, भूमि भवन वाहक, वाहन के कारक हैं, आपके आत्मविश्वास, आपकी आंतरिक ऊर्जा और आपके आत्मबल के कारक हैं, इसीलिए इनका गोचर शनि की ही भांति हमेशा महत्वपूर्ण होता है। इनका गोचर अगर शुभ हो तो इंसान वीर पुरुष बनता है, बाधाओं से लड़ने वाला बनता है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने वाला बनता है और बीमारियों पर भी विजय प्राप्त करता है। और यदि मंगल का गोचर अशुभ हो या मंगल कुंडली में अशुभ हो, मारक हो, तो ऐसे मंगल इंसान को प्रेत बाधा का शिकार बनाते हैं, रुग्ण बनाते हैं, रक्त विकार देते हैं और ऐसा इंसान दब्बू होता है, डरपोक होता है, साहसी नहीं होता। तो मंगल का गोचर बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसका क्या फलादेश है आप makar rashi वालों के लिए, मैं वो सब आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। चर्चा शुरू करने से पहले आपको एक आवश्यक सूचना देना चाहता हूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें, डायरेक्ट कॉल न करें, मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 8540096730। मैं ये व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी ले लीजिएगा। तो चलिए हम चर्चा की शुरुआत करते हैं। मित्रों, 27 जून 2022 की प्रातः सुबह में ही मंगल देव अपनी वर्तमान मीन राशि को छोड़ करके मूल त्रिकोण राशि मेष में प्रवेश कर रहे हैं। ये मंगल देव की मुख्य राशि है, इसलिए मेष राशि में पहुंच करके मंगल देव रुचक नामक राजयोग बना रहे हैं और इस रुचक नामक राजयोग का आप सभी makar rashi वालों पर प्रभाव पड़ने जा रहा है। आपको रुचक राजयोग का लाभ मिलने जा रहा है आर्थिक रूप में। इसीलिए आपके लिए प्रसन्नता का विषय है कि इस बार का मंगल का गोचर आपके लिए बहुत ही शुभ है, बहुत ही उन्नतिदायक है और कल्याणदायक है। ये गोचर आपके लिए 70% सकारात्मक और 30% नकारात्मक होगा। सकारात्मक किस मामले में?
भूमि, भवन और वाहन के मामले में आपके लिए लाभ की स्थिति बनी रहेगी। अगर आप व्यापारी हैं तो आपके लिए लाभ ही लाभ की स्थिति बनी रहेगी। और यदि आप सरकारी सर्विस करते हैं और मनचाहा ट्रांसफ़र चाहते हैं, मनचाहा प्रमोशन चाहते हैं, तो इसी गोचर काल में आपका वो प्रमोशन या ट्रांसफ़र होना संभव है। चाहे आप बिजनेस करते हो या जॉब करते हो, आपके लिए एक से ज़्यादा आय की प्राप्ति के साधन निश्चित रूप से बनने वाले हैं इस गोचर में, इसमें कोई दो राय नहीं है। हाँ, एक बात है कि जो लोग ब्लड प्रेशर के रोगी हैं, हृदय रोगी हैं, उन्हें थोड़ा अपना ध्यान रखना है, क्योंकि मंगल ऊर्जा के कारक है। ऊर्जा की जब वृद्धि करते हैं तो रक्तचाप बढ़ता है, हृदय रोग बढ़ने की संभावना होती है। तो अपनी औषधियाँ वगैरह टाइम पर लेते रहिएगा और परहेजों का पालन कीजिएगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी ये गोचर बहुत ही लाभदायी सिद्ध होने वाला है। उनका आत्मविश्वास बढ़ा चढ़ा रहेगा और यदि विद्यार्थी वर्ग किसी कंपटीशन में हिस्सा लेना चाहते हैं तो इन 45 दिनों के भीतर, 45 दिनों तक मंगल का ये गोचर रहने वाला है। 45 दिनों के भीतर आप कंपटीशन में हिस्सा ले सकते हैं, आपको पूरी तरह सफलता मिलने के चांसेज हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। इस बार ये मंगल का गोचर मकर राशि वालों के लिए उन्नतिदायक है। हाँ, अगर आप पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो पार्टनर से आपका मनमुटाव झगड़ा हो सकता है, लेकिन आपका बिजनेस बिल्कुल धक्के से चलेगा, बहुत ही शानदार चलेगा। आपकी मकर राशि वालों की आय, इनकम इस गोचर काल में अच्छी होने वाली है। मंगल देव की कृपा से आपके लिए इनकम के सुनहरे अवसर खुलने वाले हैं। आपका आत्मविश्वास इतना साथ देगा इस बार आपका कि आप अपने आत्मविश्वास से अपने लिए आय के साधन निर्मित कर लेंगे। लेकिन अब नकारात्मकता की बात जो मैंने की वो किस मामले में है? 30% की नकारात्मकता। देखिए, चूंकि चतुर्थ भाव में मंगल का ये गोचर हो रहा है, तो चतुर्थ भाव माता का होता है, जमीन जायदाद का होता है, तो जमीन जायदाद का लाभ तो आपको बिल्कुल होगा होगा, क्योंकि मंगल भूमि भवन वाहन के कारक हैं। लेकिन माता के सुखों में कमी आएगी, माता की सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। आप इधर बीच ही गौर कर रहे होंगे कि आपके माता की सेहत आपको गड़बड़ दिख रही होगी। तो मंगल के इस पूरे 45 दिन के गोचर में अगर माता आपकी पहले से बीमार चल रही हैं तो उनकी बीमारी में वृद्धि हो सकती है, और यदि वो ठीक भी हैं तो भी वो बीमार हो सकती हैं, कुछ ज़्यादा ही हो सकती हैं। तो आपको उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, अच्छे से उनका इलाज कराना है और उनका ख्याल रखना है, ठीक है। तो अब ये माता के संबंध में तो निगेटिव हुआ, ये 30% की नकारात्मकता कुछ परसेंट में माता के संबंध में है और कुछ परसेंट में गृह मतलब कलेश के मा, के मामले में है। गृह कलेश होगा, मंगल ऊर्जा के कारक हैं, गृह कलेश से कराएंगे। इस गोचर में आपके घर में छोटी-छोटी बातों पर तिल का ताड़ बन सकता है, गृह कलेश हो सकता है। तो बेहतर होगा कि आप अपनी वाणी पर कंट्रोल रखें और जहां चुप रहना चाहिए वहां चुप होकर के बिगड़ती हुई बात को आप बना लें, क्योंकि मंगल के इस गोचर में दो ही नुकसान आपका है, एक माता के स्वास्थ्य को लेकर और दूसरा गृह कलेश को लेकर के। ठीक है, तो ये सावधानी आपको रखनी है। और इस पूरे 45 दिन आप हनुमान चालीसा और हनुमान अष्टक का पाठ कीजिए, जिससे कि इस गोचर की अशुभता का प्रभाव आपके ऊपर न पड़े। ठीक है, तो मित्रों ये गोचर आपके लिए वाकई में चारों तरफ से शुद्ध, बिल्कुल लाभदायी सिद्ध होने वाला है। रुचक राजयोग का आपको लाभ मिलने वाला है आर्थिक रूप में, आप एंजॉय कीजिए। बस जो सावधानियां बताई हैं वो साव-, उन सावधान, सावधानियों का पालन कीजिएगा और मेरी शुभकामना है कि ये गोचर आपके लिए आनंददायी सिद्ध हो। आज के लिए बस इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिए। और यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 8540096730। तो मैं चलता हूँ, मुझे आज्ञा दीजिए। जय शिव शंकर।